हेलो एंड welcome दोस्तों, स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। कल हमने जो वीडियो अपलोड करी थी उसमें हमने पूरा फॉर्मेट समझा था, पूरा फ्लो समझा था कि फेसबुक कैंपेन को कैसे क्रिएट करते हैं, उसमें कैसे हम एड सेट को क्रिएट करते हैं और किस तरीके से एडवर्टीज़मेंट और कौन-कौन सी टाइप के एडवर्टीज़मेंट वहाँ पे हम डाल सकते हैं। बट वो सारी चीज़ें क्या थी कि वो एक ब्रीफ था कि नॉर्मली आपको सारी चीज़ें समझ आ जाए, आपका बेस जो है वो एक फ़्लो को समझ पाए। बट अब हम क्या करेंगे, अब हम एक एक चीज़ का अलग-अलग एक्सप्लेनेशन देखेंगे कि क्यों हम वो सारी चीज़ें करते हैं। लाइक हमें अभी जो आज की हमारी वीडियो है वो टोटली डिपेंड अपॉन कि फेसबुक कैंपेन का जो ऑब्जेक्टिव सिलेक्शन है कि आप अगर कोई कैंपेन क्रिएट कर रहे हो तो उसका ऑब्जेक्टिव किस तरीके से आप सेलेक्ट करोगे, वो सारा आप कैसे देख पाओगे। सो, आपके सामने स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा कि ऑब्जेक्टिव सिलेक्शन में हमारे पास बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं। सो, सबसे पहले एक बार इस स्क्रीन को देखने से पहले हम कुछ चीज़ें डिस्कस कर लेते हैं। जो सबसे पहली जो चीज़ है कि जब भी आप कोई कैंपेन क्रिएट करते हो तो आपका एक मोटो होता है, ठीक है। और जब भी आप किसी मोटो से कोई कैंपेन शुरू करते हो तो उसका मोटो यानी कि जो मोटिव है आपका, उस मोटिव का मतलब है कि आपको वो फिक्स रखना पड़ता है, ठीक है। अब आपका मोटिव क्या हो सकता है, आपका मोटिव मोटिव जो है वो रेवेन्यू हो सकता है, ठीक है। आपका मोटिव ट्रैफिक हो सकता है, ठीक है। और अगर आपका मोटिव रेवेन्यू या ट्रैफिक नहीं है तो आपका जो मोटिव है वो अवेयरनेस हो सकता है, ठीक है। तो अब ये जो मोटिव्स हैं ये कैसे चेंज हो जाते हैं। सो, जो रेवेन्यू आपका है मोटिव, तो रेवेन्यू आपका मोटिव कब होगा? रेवेन्यू आपका मोटिव तब होगा जब आप कोई प्रोडक्ट सेल कर रहे होगे वहाँ से, ठीक है। ट्रैफिक आपका मोटिव कब होगा? जब ट्रैफिक आपका मोटिव मतलब ट्रैफिक आपका मोटिव कब होगा? जब आप उस पर मैक्सिमम लोगों को विजिट कराना चाहते हो, ठीक है। अब विजिट कब कराना चाहते हो? जब आपको पता है कि आपने कोई रजिस्ट्रेशन फॉर्म दिया हुआ है, ठीक है। तीसरा है अवेयरनेस। आपने कोई नया प्रोडक्ट लॉन्च करा और उस प्रोडक्ट को आप मैक्सिमम लोगों तक स्प्रेड आउट करना चाहते हो, तो आप किसको टारगेट लेके चलोगे? तो आप लेके चलोगे अवेयरनेस को, ठीक है। तो ये तीन चीज़ें आपको समझ आई। तो इस तरीके से काफ़ी सारे मोटिव्स होते हैं। तो अब हम एक एक करके ना मोटिव समझते हैं कि जब आपको ब्रांडिंग करनी होती है तो आप क्या करते हो, ब्रांड अवेयरनेस करते हो या मैक्सिमम लोगों तक रीच पहुंचाते हो, ठीक है। सो आपका जो अवेयरनेस के अंदर दो ऑप्शंस हैं, पहला था ब्रांड अवेयरनेस और दूसरा रीच। रीच के अंदर क्या होगा कि मैक्स लोगों तक आप रीच कर पाओगे। ब्रांड अवेयरनेस के अंदर क्या होगा, ब्रांड अवेयरनेस के अंदर वो मैक्सिमम पोजीशंस आपकी शो कराने की कोशिश करेगा जहाँ पे आपकी एडवर्टीजमेंट शो हो सकती है, ठीक है। दूसरा है कंसिडरेशन। कंसिडरेशन का मतलब क्या होता है कि कंसिडर करेगा फेसबुक आपकी जो एंड रिजल्ट है उसको कंसिडर करने की कोशिश करेगा। एंड रिजल्ट कैसे कंसिडर होगा कि आप मैक्सिमम ट्रैफिक को गेन कर पाओ, तो आपका टारगेट कंप्लीट हो जाएगा। आप एंगेजमेंट मैक्सिमम रख पाओ कि आपने जो पोस्ट डाली है, आपने जो एक कंटेंट वहाँ पे डाला है, उस कंटेंट पे मैक्सिमम लोग जो हैं वो रिएक्ट करते हों, ठीक है। तीसरा आपका क्या हो सकता है कि आपकी कोई एप्लीकेशन है, वो एंड्रॉयड है या आईओएस है, उसके इंस्टॉलेशंस के लिए आपने कैंपेन रन करना है, तो उसमें क्या होगा कि मैक्सिमम लोग जो है वो आपकी एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में इंस्टॉल करेंगे, ठीक है। अब आपने क्या करा कि नहीं, आपकी कंपनी जो है वो कोई मोटिवेशनल वीडियोस बनाती थी, तो आपको उन वीडियोस के ऊपर व्यूज़ लेके आने थे, तो आपका थर्ड मोटिव क्या हो सकता है, वीडियो व्यूज़ का। तो उसमें आपका क्या आ जाएगा, वीडियो व्यूज़ जो है वो क्या हो जाएगा, मोटिव, ठीक है। अब उसके बाद में क्या था कि आपने क्या करा, लीड जनरेशन। लीड जनरेशन क्या होती है, जो मैंने आपको बताया था रजिस्ट्रेशन फॉर्म, कि आप इंक्वायरीज जनरेट करते हो। इंक्वायरीज जनरेट क्यों करते हैं, क्योंकि इंक्वायरीज जनरेट करने का मेन मोटो जो होता है वो ये होता है कि आप किसी कंपनी को, लाइक आप एल आई सी का काम करते हो, आप इंश्योरेंस का काम करते हो, तो वहाँ पे बंदा अपनी इंफॉर्मेशन डाल के डन करेगा, तो वो आपके पास इंक्वायरी आ जाएगी। तो इस तरीके से जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल कराए जाते हैं तो उसको हम किस में कंसिडर करते हैं, उसको हम कंसिडर करते हैं लीड जनरेशन में, ठीक है। तो यहाँ पे आप maximum number of forms fill कराओगे, ठीक है। उसके बाद में है मैसेजेस पे कि आप कोई कंसल्टेंट हो और आप मैक्सिमम जो लीड्स हैं वो मैसेजेस के थ्रू जनरेट करना चाहते हो, तो आप इसमें मैसेजेस को जो है वो अपनी मेन प्रायोरिटी रख सकते हो, ठीक है। इसके बाद ये तीनों जो ऑप्शन है ये जनरली यूज़ होते हैं किसमें, ई कॉमर्स में, ठीक है। इसमें क्या होता है कि आपका प्रोडक्ट सेल होता है, मैक्सिमम कन्वर्जन्स होंगे तो आपको रेवेन्यू मिलेगा, कैटलॉग में मैक्सिमम सेल्स होंगी तो आपको रेवेन्यू मिलेगा, स्टोर ट्रैफिक मैक्सिमम जाएगा तो आपको रेवेन्यू मिलेगा। तो यानी कि तीनों कंडीशंस में आपके पास जो मेन प्रायोरिटी चीज़ है वो क्या है, रेवेन्यू, ठीक है। तो जो मैंने आपको राइट हैंड साइड में तीन चीज़ें बताई थी, जो मोटो बताए थे, सेम मोटो यहाँ पे आपके सारे के सारे फुलफिल हो जाते हैं। तो इन सब के बेसिस पे आपका जो भी सब ऑब्जेक्टिव है वो आप सिलेक्शन कर सकते हो। आपको प्रोडक्ट सेल करना है, आप कन्वर्जन पे जाओगे, कैटलॉग सेल्स पे जाओगे, स्टोर ट्रैफिक पे जाओगे। आपको अगर अपनी वेबसाइट पे ट्रैफिक बढ़ाना है तो आप ट्रैफिक में चले जाओगे कंसिडरेशन में। आपको अगर व्यूज़ मैक्सिमम लेके आना है अपने वीडियोस पे तो वीडियो व्यूज़ में कंसिडरेशन में चले जाओगे। आपको अपना ब्रांड को स्प्रेड आउट करना है तो आप अवेयरनेस में चले जाओगे, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपने Facebook campaign का जो है ऑब्जेक्टिव सिलेक्शन कर सकते हो, और जितना ऑब्जेक्टिव आपका अप्रोप्रिएट होगा उतना ही जो उसका एंड रिजल्ट है वो अच्छा आएगा। सो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट की फीचर्स के साथ। Thank you, bye bye.